एवरीवन, मैं डॉक्टर स्वाति शर्मा English Sutra में आप सभी का स्वागत करती हूँ। और आज मैं आप लोगों के लिए इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स ऑन Shakespeare जो है लेकर आई हूँ। ये टॉपिक हालांकि एक बहुत ही कॉमन टॉपिक है, लेकिन इसमें से भी कुछ ऐसे पॉइंट्स निकाले हैं जो हो सकता है आपको ना पता हो, और पता हो तो आपका रिवीजन हो जाएगा। जब भी आप तैयारी करने बैठें तो जो चीज़ें पता है वो तो उनको तो एक बार रिवाइज़ करना ही होता है, लेकिन जो नहीं पता होता उनको भी जानना ज़रूरी होता है, क्योंकि ये वीडियो TGT PGT exam के लिए है। और जैसा कि आप लोग जानते हैं कि इस बार का एग्ज़ाम मुझे भी लगता है कि कुछ लेवल जो है वो उसका और एग्ज़ाम से अलग होगा, क्योंकि इसमें TGT के एग्ज़ाम में इंटरव्यू नहीं है। तो उसी के हिसाब से तैयारी भी वैसी ही करनी चाहिए। और इस वीडियो में मैंने पहले जो क्वेश्चंस लिए हैं वो एक इस तरीके के लिए हैं जो थोड़े से अलग हैं, और बाद में मैंने बिल्कुल सिंपल Shakespeare की जो बायोग्राफी है उसे लिया है, जो अधिकतर सभी लोगों को पता ही होती है। और ये आप लोगों को पहली स्लाइड जो दिख रही है वो दिख रहा होगा आपको, English Sutra का ये ऐड है। अगर आप लोग हमारा जो बैच है TGT PGT का, अगर आप उस बैच में एडमिशन लेना चाहते हैं पेड बैच में, तो आप उसके लिए English Sutra जिस नाम की स्पेलिंग है उसे प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। लाइव क्लास एक बिल्कुल फ्री है, अगर आप देखना चाहें तो आप डेमो लेके देख सकते हैं कि किस तरीके की लाइव क्लासेस जो हैं हमारे यहाँ चलती हैं। और वैसे भी आप लाइव क्लास ले सकते हैं, क्योंकि कहीं भी एडमिशन लेने से पहले सभी लोगों की लाइव क्लास जो है एक बार लेके देखनी ज़रूर चाहिए, क्योंकि लाइव में और वीडियो में बहुत फ़र्क होता है। तो लाइव क्लास लेके ज़रूर देखनी चाहिए एक स्टैंडर्ड जो है वो जानने के लिए। ऑब्वियसली बहुत अच्छे बेहतर भी हैं तो बहुत ऐसी बिलो एवरेज भी हैं। तो जब आपको पैसे खर्च करने ही हैं तो बेस्ट पर खर्च कीजिए, चाहे वो कोई भी हो। तो चलिए बातों को आगे बढ़ाते हैं। और यहाँ पर अगर आपको इस बैच से संबंधित कोई भी जानकारी लेनी हो तो आप नीचे दिए हुए नंबर पर फ़ोन कर सकते हैं। और आगे अब मैं आप लोगों के लिए नेक्स्ट स्लाइड जो है वो पढ़ा रही हूँ, important points on William Shakespeare. अब बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 1 है, the quarto page was about dash wide and dash high. सबसे पहले जान लेते हैं ये क्वार्टो एंड फोलियो है क्या। देखिए, क्वार्टो एंड फोलियो एडिशंस थे जिनमें Shakespeare के प्लेस जो हैं वो पब्लिश हुए। क्वार्टो एडिशंस ये मानिए कि एक पेपर की 4 लीव्स में फोल्ड करके यानी कि एक पेपर को अगर आप 4 बार फोल्ड करते हैं और वो 8 लीव्स बन जाती हैं तो उसे क्वार्टो कहते हैं। और अगर एक पेपर को नीचे से उठा के बीच में फोल्ड करते हैं और उसको 4 लीव्स बनती हैं तो उसे फोलियो एडिशन कहा जाता है। तो क्वार्टो एडिशंस छोटे होते हैं, फोलियो एडिशंस बड़े होते हैं। तो क्वार्टो एडिशंस कितने वाइड और कितने हाई होते हैं? तो इसका आंसर है आपका 9.5 जो है वो वाइड होते हैं एंड 12 जो है वो हाई होते हैं। तो इसमें आप लोग देख सकते हैं quarto editions and folio editions में ये फ़र्क होता है कि <clears throat> quarto editions छोटे होते हैं और फोलियो एडिशंस जो हैं वो बड़े होते हैं। तो इसका जो आंसर है वो आप लोगों को पता समझ में आ गया होगा कि इसका आंसर जो है वो क्या है। 9.5 inches wide, 9.5 inches wide and 12 inches high होते थे। 9.5 है ये, 9.5, 9.5 इंचेस। उसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं। Who coined the term bardolatry? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए इसका मैंने ऑप्शन भी नहीं दिया। Who coined the term bardolatry? तो मैं आपको इसको पूरा एक्सप्लेन करती हूँ। देखिए Shakespeare का एक सोब्रिके था, यानी कि उन्हें एक टाइटल मिला हुआ था Shakespeare को, एक सोब्रिके था उनका, that was Bard of Avon. Bard of Avon उन्हें एक टाइटल मिला हुआ था, सिंगर ऑफ एवॉन। तो उससे लिया बार्ड और इससे उससे लिया वर्ड बार्ड, ठीक है, बार्ड लिया वर्ड उससे और उसके साथ जोड़ दिया लेट्रिया, ग्रीक वर्ड है लेट्रिया, जिसका मतलब होता है वर्शिप। तो बार्डोलेट्री का मतलब होता है वर्शिप ऑफ the bard. ये वर्ड जो है वो कॉइन करा है जॉर्ज बर्नार्ड शॉ ने। ये वर्ड को कॉइन करने का श्रेय जाता है जीबी शॉ को, जॉर्ज बर्नार्ड शॉ को जाता है। और उन्होंने इसे किस में दिया है? उन्होंने एक प्रीफेस का है उनका कलेक्शन का, थ्री प्लेज फॉर प्यूरिटन्स, उनका एक कलेक्शन है थ्री प्लेज फॉर प्यूरिटन्स, ये उनका वर्क है थ्री प्लेज फॉर प्यूरिटन्स। 1901 में ये आया था, 1901 में। उसमें उन्होंने ये टर्म दिया है Shakespeare के लिए बार्डोलेट्री। तो जैसे मैंने आपको बताया, फिर दोबारा से बता देती हूँ, बार्ड लिया है उनके सोब्रिके से और <clears throat> लेट्रिया वर्ड लिया है ग्रीक वर्ड वर्शिप से। बार्डोलेट्री का मतलब है वर्शिप ऑफ the bard, और ये वर्ड उन्होंने यूज़ किया है अपने प्रीफेस में थ्री प्लेज फॉर प्यूरिटन्स, जो कि पब्लिश हुआ था 1901 में।
And the next question is, in which work Shakespeare use the word fashionable? Shakespeare को काफ़ी श्रेय जाता है काफ़ी सारे वर्ड्स को कॉइन करने का, इन्वेंट करने का। तो यहाँ पे Shakespeare ने जो ये फैशनेबल वर्ड है वो यूज़ करा है उन्होंने ट्रॉयलस एंड क्रेसिडा में। ट्रॉयलस एंड क्रेसिडा प्ले में उन्होंने इसको यूज़ करा है fashionable, time is a fashionable host. यहाँ फैशनेबल का मतलब कोई high heels, makeup and all that नहीं है। गुड के सेंस में उन्होंने फैशनेबल वर्ड यूज़ करा है ट्रॉयलस एंड क्रेसिडा प्ले में फैशनेबल वर्ड। तो इस तरीके के क्वेश्चंस हैं जो काफ़ी ये जो क्वेश्चंस हैं ये मैंने खुद ही जो है वो बनाए हैं। The next question is, who translated the Comedy of Errors as Brahm Jhalak? इसके बारे में ये समझिए कि ये जो इंग्लिश में जो Shakespeare के काफ़ी सारे प्लेस को कई सारी लैंग्वेजेस में ट्रांसलेट करा गया है। जैसे अगर आपने सुना भी होगा, भारतेंदु हरिश्चंद्र ने the merchant of Venice को दुर्लभ बंधु के रूप में जो है उन्होंने उसे ट्रांसलेट करा है। ये बांग्ला, मराठी कई भाषाओं में जो है उसे ट्रांसलेट करा गया है। तो हिंदी में इसको ट्रांसलेट भ्रम झलक के रूप में किसने ट्रांसलेट इसे करा है? तो आपको ये टाइट जो वर्ड्स आप देख रहे हैं, भारतेंदु हरिश्चंद्र, मुंशी इमदाद अली, प्रेमचंद, तो इसे ट्रांसलेट करा है हिंदी में इन्होंने इमदाद अली ने भ्रम झलक के रूप में। भारतेंदु हरिश्चंद्र ने मर्चेंट ऑफ वेनिस को दुर्लभ बंधु के रूप में ट्रांसलेट करा है। And the next question is, who translated Measure for Measure in Hindi as Bagula Bhagat in 1915? Bagula Bhagat के रूप में 1915 में किसने जो है मेजर फॉर मेजर को बगुला भगत के रूप में जो है वो ट्रांसलेट करा है? तो ये मैंने अभी आपको बताया कि हिंदी में इन Shakespeare के प्लेस को ट्रांसलेट करा है और हिंदी में भी, हिंदी के पढ़ने वालों के लिए भी Shakespeare को फेमस बनाने के लिए तो ये जो कार्य है ये करा है लाला सीताराम ने। हालांकि उनके जो ट्रांसलेशंस हैं वो बहुत अच्छे डिग्री के नहीं माने जाते हैं, मगर फिर भी एक हिंदी भाषी समाज में Shakespeare को फेमस करने का श्रेय लाला सीताराम को जाता है। Who said about Shakespeare, Shakespeare is above all writers, at least above all modern writers, the poet of nature? ये किसने कहा है Shakespeare के बारे में कि Shakespeare जो है वो सभी राइटर्स से ऊपर है, at least above all modern writers, the poet of nature. ये कहा है डॉक्टर सैमुअल जॉनसन ने Shakespeare के बारे में कि ये Shakespeare जो है वो सभी राइटर्स से ऊपर हैं। तो ये डॉक्टर सैमुअल जॉनसन के विचार हैं Shakespeare के बारे में। Who said about Shakespeare inconceivably wise. Shakespeare के बारे अब मैं आपको एक चीज़ बताऊं कि he is of no age of no time या इस तरीके के जो हैं, Shakespeare has no heroes only heroines, ये रस्किन के, ये काफ़ी पुराने हो चुके हैं। ऑब्वियसली अब इसमें जो पूछे जाएंगे, जो और भी राइटर्स ने Shakespeare के बारे में क्या कहा है और T.S. Eliot ने Shakespeare के बारे में क्या कहा है, या ये इस तरीके के क्वेश्चंस पूछे जाने की संभावना अब ज़्यादा है जो which have not been repeated. तो इसीलिए अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो इसी तरीके का लेवल जो है वो लेके रखिए। तो ये कहा है Shakespeare को रेल्फ वेल्डो एमरसन ने कि he was inconceivably wise. Shakespeare's most direct reference to Queen Elizabeth is found in. आप सभी लोग जानते हैं कि Shakespeare ने क्वीन एलिजाबेथ के समय में लिखना शुरू कर दिया था और इसीलिए Shakespeare को एलिजाबेथन राइटर ही कहा जाता है। हालांकि उसने अपने जीवन के बहुत से प्लेज जेम्स वन के समय में लिखे, but he is known as Queen Elizabeth के समय का ही राइटर माना जाता है, एलिजाबेथन राइटर। और Shakespeare ने क्वीन के ऊपर जो डायरेक्ट रेफरेंस दिया है वो दिया है अपने प्ले मिडसमर नाइट्स ड्रीम में, जिसमें उसने क्वीन को वर्जिन ऑफ the waste कह के जो है वो पुकारा है। तो क्वीन को जो डायरेक्ट रेफरेंस दिया है that is given in Midsummer Night's Dream by Oberon. Oberon के माध्यम से उसने क्वीन को डायरेक्ट रेफरेंस जो है वो दिया है। Sidney's Arcadia is drawn by Shakespeare in, कि भाई Shakespeare सिडनी, आप जानते हैं SIRPHILPISIDNEY, उन्होंने लिखी है आर्केडिया, और आर्केडिया जो है वो हमें Shakespeare के कौन से प्ले में देखने को मिलती है? तो Shakespeare के किंग लियर का जो पार्ट 2 है उसमें हमें आर्केडिया जो है वो देखने को मिलती है, जिसमें एडगर, ग्लाउसेस्टर और एडमंड वाला जो प्लॉट है वो बिल्कुल जो है वो आर्केडिया से लिया गया है। तो किंग लियर में King Lear breathes Arcadia, King Lear में जो है हमें आर्केडिया बिल्कुल ऐसा लगता है जैसे आर्केडिया का प्लॉट जो है वो किंग लियर में लिया गया है, लेकिन किंग लियर में सेकेंड पार्ट में जो है वो लिया गया है। तो इसका है आपका that is answer is King Lear. The story of the Paphlagonian king refers to the, तो ये Paphlagonian king refers to the, ये जो स्टोरी है ये सिडनी की आर्केडिया की कहानी है। The story of the Paphlagonian king refers to the, ये कहानी जो है ये फिर वही है, ये कहानी हमें देखने को मिलती है किंग लियर के में, और ये किंग लियर में देखने को मिलती है। ये क्वेश्चन दो तरीके से घुमा के पूछा जा सकता है। किंग लियर में हमें ये कहानी सिडनी की आर्केडिया में ये किंग जो है पैफ्लोनियन किंग जो है उसे दिखाया गया है और ये कहानी हमें देखने को मिलती है एडमंड एडगर और ग्लाउसेस्टर के प्लॉट में हमें देखने को मिलती है। जो किंग लियर में एडमंड एडगर जब उन्हें बाहर निकाल, किंग लियर को भी उसकी बेटियों के द्वारा बाहर निकाल दिया जाता है, ग्लाउसेस्टर को अंधा कर दिया जाता है। तो ये कहानी जो है हमें देखने को मिलती है एडमंड एडगर और ग्लाउसेस्टर वाली। ये स्टोरी ऑफ the ये जो पेफ्लोगियन किंग है, ये कहानी हमें बिल्कुल रिफ्लेक्ट करती है। हम इस कहानी को देखते हैं किंग लियर के सेकंड प्लॉट में हमें इसे कहानी देखने को मिलती है। चलिए क्वेश्चन नंबर 11 की तरफ बढ़ते हैं। It's a chronicle play that deals with England's war with France. इसका आंसर है it's a chronicle play that deals with England's war with France. ये क्रॉनिकल प्ले है और ये इसका आंसर है ये है हेनरी सिक्स्थ। हेनरी सिक्स्थ जो है वो दिखाता है, ये इसमें फिफ्थ लिखा हुआ है, that is Henry sixth. तो इसका आंसर है डी एंड हेनरी सिक्स्थ ठीक से लिख देती हूँ, हेनरी सिक्स्थ है ये। और ये क्रॉनिकल प्ले है जो इंग्लैंड का 100 ईयर वॉर्स को जो है, इससे पहले बैटल ऑफ एजिनकोर्ट जो दिखाई गई है वो हेनरी फिफ्थ में दिखाई गई है और जो हेनरी सिक्स्थ है उसमें कंटिन्यूस शिफ्टिंग जो है वो दिखाई गई है। तो क्रॉनिकल प्ले है ये हेनरी सिक्स्थ में जो है दिखाया गया है इंग्लैंड का war with France. Now let's move on to the next question. Who said Dante and Shakespeare divide the world between them, there is no third? ये किसने कहा है कि दांते और Shakespeare ने वर्ल्ड को आपस में बांट लिया है और तीसरा कोई है ही नहीं। Dante the Italian poet and Shakespeare the English poet. तो ये कहा है T.S. Eliot ने कि दांते और Shakespeare के बीच में ही ये दुनिया बटी हुई है और तीसरा कोई है ही नहीं। अब ये जो क्वेश्चन थे मैं आप लोगों को बता फिर दोबारा से कह देती हूँ, मैंने हालांकि आज कुछ थोड़े बहुत ही क्वेश्चंस जो हैं वो लिए। अगर आपको इनका लेवल ऐसा लगता है कि हाँ ये क्वेश्चंस ऐसे ठीक हैं, अच्छे लेवल के हैं, तो आप ये मान के चलिएगा ऐसे ही कई सारे क्वेश्चंस आप लोगों को याद करने होंगे ऐसी कई, और ये याद ना रट्टाफिकेशन से नहीं होता है, ये समझ कर याद होता है कौन सा प्ले में क्या चीज़ कही गई है, क्योंकि आजकल बनाने वाला भी बहुत होशियार हो गया है पेपर, तो ऑब्वियसली सब्जेक्ट एक्सपर्ट्स मांगे गए हैं, तो उनको भी पता है कि किस तरीके से क्वेश्चंस को घुमा के जो है वो दिया जाए। तो इसलिए ये बिल्कुल क्वेश्चंस जो हैं वो यही एक ये या इससे ऊपर का लेवल जो है वो मान के चलिए। आगे बढ़ते हैं। ये सिंपल मैंने वो लिया है, Shakespeare की बायोग्राफी ली है। Shakespeare का जन्म हुआ था 23 अप्रैल 1564 में, और ये माना जाता है, क्योंकि ये जाता है कि 23 अप्रैल में हुआ था क्योंकि he was baptized on 26, तो इसीलिए ये माना जाता है कि he was born on 23 of April 1564। William Shakespeare की मृत्यु भी तभी हुई जब उसका बर्थडे वाले दिन ही 23 अप्रैल 1616 में उसका जो है उसकी मृत्यु हुई। Shakespeare के पेरेंट्स थे John Shakespeare and Mary Arden. John Shakespeare जिन्होंने अलग अलग काम करे, जो कि एक ग्लवर थे, एंड उसकी मदर जो है वो भी एक काफ़ी अच्छे एक जमींदार परिवार को बिलोंग करने वाली थी, Mary Arden, that's Mary Arden. And the next one is, at the age of 18, Shakespeare married 26-year-old Anne Hathaway. The consistory court of the Diocese of Worcester issued a marriage license on 27th November 1582. 18 साल की उम्र में Shakespeare को अपने से 8 साल बड़ी एक लड़की एन हैथवे से शादी करनी पड़ी। और हमें कैसे पता चलता है? क्योंकि मैरिज सर्टिफिकेट 27 नवंबर 1582 का है। Shakespeare को अपना जो टाउन है वो छोड़कर जाना पड़ा था, और किस वजह से जाना पड़ा था, जो हमें Shakespeare की हिस्ट्री लाइफ, जो Shakespeare के लाइफ हिस्ट्री के बारे में पता चलता है, जो एक ये माना जाता है कि एक जिस पे रिलायबल जो अकाउंट है वो है निकोलस रो की किताब, जिसमें हम ये पढ़ते हैं कि Shakespeare को डियर पोचिंग के आरोप में पकड़ा गया था और इसीलिए उसमें उनको वहाँ से जाना पड़ा था, लंदन जाना पड़ा था अपनी जगह स्ट्रैटफोर्ड अपॉन एवॉन छोड़कर। तो ये जो घटना है उसका डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है निकोलस रो की बुक है some account of the life of mister William Shakespeare, जिसमें उन्होंने डियर पोचिंग इंसिडेंट के बारे में बताया है। William Shakespeare ने अपना जो लंदन में एक सक्सेसफुल करियर स्टार्ट करा था, जिसे लॉस्ट ईयर के नाम से भी उनके जाना जाता है, 1585 से 1592 के बीच में उनका जो समय था वो काफ़ी एक उन्होंने अपना सक्सेसफुल करियर की शुरुआत जो है वो कर दी थी। ये प्ले लव्स लेबर लॉस्ट वो प्ले था जिसमें Shakespeare का नाम as an author first time appear हुआ था। जब Shakespeare लंदन में काम करने के लिए आए थे तो उन्होंने QueenElizabeth के पैटर्न, QueenElizabeth का जो ग्रुप था जो पैटर्न करता था, यानी कि उनको सपोर्ट करता था, उस लॉर्ड चैम्बरलेन्स मेन के नाम से एक थिएटर ग्रुप था जो आकर उसने ज्वाइन करा। और जब जेम्स वन गद्दी पर आया तो इस ग्रुप का नाम हो गया था किंग्समैन।
Shakespeare वापस चले गए थे स्ट्रैटफोर्ड अपॉन एवॉन में, जब उनकी वहाँ से रिटायरमेंट के बाद अपना जो उन्होंने टेम्पेस्ट को इसीलिए ही उनका स्वान सॉन्ग कहा जाता है कि जैसे टेम्पेस्ट में प्रॉस्पीरो अब एक एपिलोग बोलता है कि let me go from here, ऐसा लगता है जैसे Shakespeare भी जाने की अनुमति जो है वो मांग रहा है। ये हुए आपके Shakespeare के कुछ इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स। हालांकि इसके बाद के पॉइंट सभी लोगों को पता होते हैं। और इसी मैं आप लोगों को Shakespeare के बारे में बताना मैंने इसलिए सोचा कि Shakespeare ऐसा कोई नहीं है जो लिटरेचर का स्टूडेंट जिसे Shakespeare के बारे में ना पता हो। तो जब Shakespeare को पढ़ें तो उसमें और नया कुछ और चीज़ें जो है वो ढूंढने का प्रयास अवश्य करें, क्योंकि पिछली बार का जो पेपर आया था 16 का पेपर जो कि 19 में हुआ था, उसमें भी उन्होंने काफ़ी प्लेज में उनके सोर्सेज पूछे थे। तो सोर्सेज कोई ऐसा मैं ये नहीं कहती कि काफ़ी डिफ़िकल्ट होते हैं, बट उन्हें काफ़ी सारे प्लेज के सोर्सेज को याद रखना बड़ा कठिन काम होता है। तो इसलिए आप लोग इसमें किसने किस ट्रांसलेशन क्या चीज़, ये सारी चीज़ें आप लोगों को इसमें पढ़नी पड़ेंगी। एंजॉय करके पढ़िए, सब चीज़ याद हो जाएगी। Thank you very much, मिलते हैं कल।